नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, आज हम बात करेंगे Brahmos मिसाइल की, क्योंकि दोस्तों चाइना और इंडिया के बीच में जब कन्फ्लिक्ट चल रहा है तो ये एक ऐसा Weapon System है जो न केवल शांति बनाए हुए है बल्कि हमारी स्ट्रेंथ का भी प्रदर्शन कर रहा है, हमारी ताकत का भी प्रदर्शन कर रहा है। और दोस्तों, चाहे कैसा भी वेदर हो, दिन हो, रात हो, किसी भी कंडीशन में ये अपना काम करके दिखा सकता है और बैटलफील्ड में एक डिसीजिव आउटकम दे सकता है। आज इसी पे बात करेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, इंडिया की मिलिट्री कैपेबिलिटी और उसकी कॉम्बैट प्रिपेयर्डनेस जो स्पेशली दोस्तों किसी भी खतरे से निपटने के लिए है, अभी उसने रीजनल और ग्लोबल फ्रंट के ऊपर बहुत ही ज़्यादा इन्वॉल्व होना शुरू कर दिया है, स्पेशली चाइना के साथ चलने वाले कन्फ्लिक्ट के कारण। और ऐसे में हमारा जो लॉन्ग स्टैंडिंग प्रिंसिपल है पीस विद स्ट्रेंथ, तो इंडियन आर्मी ने कोई कमी नहीं दिखाई है अपनी क्षमता को प्रदर्शन करने के लिए और साथ ही इंडिया की सोवरेनिटी की रक्षा करने के लिए। अभी हमारी फोर्सेस के पास बहुत ही बड़े Weapon System है जो स्टेट ऑफ द आर्ट और बहुत ही बड़े मिलिट्री प्लेटफॉर्म के अंदर भी माने जाते हैं। इनके अंदर सबसे बड़ा नाम है Brahmos मिसाइल का, जो दुनिया की सबसे बेहतरीन मिसाइल है और दुनिया की सबसे फास्टेस्ट क्रूज मिसाइल है। और ये एक ऐसा टैक्टिकल वेपन है जो एंटी शिप और लैंड अटैक कैपेबिलिटी के साथ में आता है और इसे बहुत सी स्ट्रेटेजिक पोजीशन के ऊपर डिप्लॉय किया गया है। और ये ऐसी कैपेबिलिटी के साथ में आता है कि अगर एडवर्स नेशन की अगर किसी भी तरह की पोस्चरिंग हो, किसी भी तरह से वह हमला करने की कोशिश करे तो उसे नाकाम कर दिया जाए। और दोस्तों, डॉक्टर सुधीर कुमार मिश्रा जो कि डीजी हैं Brahmos डीआरडीओ के और साथ ही सीईओ और एमडी भी है Brahmos एरोस्पेस के, वे कहते हैं कि Brahmos मिसाइल ने पूरी तरह से आज की मिसाइल टेक्नोलॉजी के अंदर पूरी तरह से क्रांति ला दी है और आज के दिन के वारफेयर स्ट्रेटेजी और टैक्टिक्स को पूरी तरह से बदल के रख दिया है। इसके अलावा दोस्तों, जो लैंड अटैक Brahmos मिसाइल है उसने इंडियन आर्मी की क्षमता को इस हद तक बढ़ा दिया है कि वह किसी भी तरह के लैंड वारफेयर ऑपरेशन को अंजाम दे सकती है, चाहे वह किसी भी दुर्गम क्षेत्र के अंदर हो, चाहे उसे डीपली सर्जिकल स्ट्राइक करनी हो। और इसी तरह से इंडियन नेवी के फ्रंटलाइन मैरीटाइम प्लेटफॉर्म के रूप में भी ये उभर कर आई है, चाहे एंटी शिप हो, चाहे लैंड अटैक कॉन्फ़िगरेशन हो, दोनों तरह से इसने इंडियन नेवी के एंटी सरफेस वारफेयर और कोस्टल डिफेंस वारफेयर की कैपेबिलिटी को कई गुना बढ़ा दिया है। और इन दोनों के अलावा जो इसका एयर टू एयर वर्जन है, जिसे स्पेशली सुखोई 30 एम के आई के साथ में इंटीग्रेट किया गया है, उसने इंडिया के डिफेंस पोस्चर को और साथ ही कंट्री की स्ट्रेटेजिक आउटरीच को बहुत ही ज़्यादा बढ़ा दिया है। अब हम खुल के एक डेटरेंट कर सकते हैं और पूरी तरह से टक्कर दे सकते हैं किसी भी सिचुएशन के अंदर।
दोस्तों 20 जनवरी 2020 को इंडियन एयरफोर्स ने टाइगर शार्क स्क्वाड्रन का गठन किया और ये बहुत ही बढ़िया कॉम्बिनेशन था सुखोई 30 एमकेआई का Brahmos के साथ में और एक heaviest deadliest stand off precision strike weapon जिसे लॉन्ग रेंज सुखोई 30 एमकेआई के साथ में अटैच किया गया था। Brahmos से इसका नाम था। इससे ये इंश्योर हो जाता है कि इंडिया अब एक डेडली ब्लो पंच कर सकता है एनिमी की किसी भी पोजीशन पे, चाहे वह ग्राउंड पे हो या फिर समुद्र के अंदर हो और चाहे वो किसी भी रेंज पे हो। 1990 में रशिया के साथ शुरू हुए इस जॉइंट प्रोग्राम ने अब ये ऐसा बड़ा रूप ले लिया है कि इंडिया का ये मुख्य वेपन होके रह गया है और साथ ही इसके अंदर अब इंडिया ने भी बहुत सी चीज़ें ऐड करनी शुरू कर दी हैं। इसका हाइपरसोनिक वर्जन भी बनने जा रहा है। पहले एमटीसीआर के अंदर इंडिया मेंबर नहीं था तो हमारे पास थोड़ी लिमिट थी, लेकिन अब एमटीसीआर का मेंबर बनने के बाद इंडिया इसकी रेंज को बढ़ा सकता है और इसे एक्सपोर्ट भी कर सकता है। तो इसीलिए अब इसके ऊपर काम चल रहा है और इवन दोस्तों इसका एक बहुत से तरीकों से टेस्ट हो चुका है, जिसमें वर्टिकल डाइव भी शामिल है और इसके अलावा सी स्किमिंग की कैपेबिलिटी इसके अंदर है ही। और आने वाले समय में इसे तेजस फाइटर जेट या फिर अन्य फाइटर जेट के साथ में भी इंटीग्रेट किया जाएगा। धन्यवाद, जय हिंद।